हेलो दोस्तों, ट्रैवल सीरीज़ के एक नए एपिसोड में फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं जितेंद्र और आप देख रहे हैं Banke Bihari tour and travel blog. So दोस्तों, अब तक आपने देखा himanchal pradesh के कई टूरिस्ट प्लेसेस, कई पिकनिक स्पॉट, कई मेन मेन पॉइंट्स जो यहाँ के वो सारे वीडियोस कवर किए हैं आपके साथ में साझा की। वैसे मैं अगर इस वीडियो की बात करूँ तो फ़िलहाल मैं नड्डी व्यू पॉइंट पे हूँ। यहाँ से आप खूबसूरत सा नज़ारा देख रहे हैं इस प्रकृति का खूबसूरत सा। एक तरफ आपको पर्वत श्रृंखलाएँ देखने को मिल रही हैं, जहाँ पर दूर से आप देखेंगे आपको यहाँ पर बर्फबारी करती हुई दिखाई देती होती हुई दिखाई देती। दूर तक यहाँ प्राकृतिक सुंदरता जिसे नेचुरल ब्यूटी कहते हैं, खूबसूरत सा नज़ारा। और यहाँ एक देवी का मंदिर है जो काली देवी का मंदिर है, वहाँ तक लोग ट्रैकिंग के लिए जाते हैं और काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है। जहाँ तक आप देखेंगे, निगाहें दूर तक फैलाइए और निहारिए इस प्रकृति की सुंदरता का वर्णन कीजिए, कितना सुंदर है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना खूबसूरत है यहाँ से। सच में बड़ा खूबसूरत प्लेस है। और वैसे जब चांस मिले, जब मौका मिले, आप ज़रूर विजिट करिए इस himanchal pradesh में, काफ़ी बेहतरीन प्लेस है। वैसे घूमते फिरते मैंने कई प्लेसेस को कवर किया, कई प्लेसेस के वीडियोस को रिकॉर्ड किए, तो देन सोचा कि नड्डी व्यू पॉइंट ज़रूर आपके आ, लिए रिकॉर्ड करना चाहिए, क्योंकि जिस तरह का व्यू यहाँ देखने को मिल रहा है, नड्डी व्यू पॉइंट जिसका नाम है। वैसे नड्डी का मतलब यहाँ एक प्लेस है, नड्डी जो है एक प्लेस है, नदी यहाँ नदी नहीं है, सिर्फ एक प्लेस का नाम है जहाँ से आप व्यू देख सकते हैं। वहाँ ऊपर जो आप पर्वत की श्रृंखलाएँ देख रहे हैं, जहाँ पर आपको वाटरफॉल होता हुआ, शायद विजिबिलिटी कम है, वहाँ देख नहीं पाएंगे। यहाँ पर दूरबीन के माध्यम से भी दिखाया जा रहा है। अगर आप आते हैं तो ये सारी चीज़ें दूर से ही देख सकते हैं दूरबीन से, जिसके दस रुपये चार्ज लिए जाते हैं। वैसे अगर आप यहाँ आते हैं, यहाँ आने के लिए आप जो है बसेस लीजिए धर्मशाला से आप यहाँ ऊपर आइए, आप कह सकते हैं, पूछ सकते हैं नदी व्यू पॉइंट जाना है तो आप व्यू पॉइंट अलग आ सकते हैं। और इसके लिए आप मात्र 10 से 15 रुपये यहाँ की जो टैक्सियाँ चलती हैं उनसे आप लेकर आ सकते हैं। वैसे स्टे करने के लिए अगर आप यहाँ स्टे करना चाहते हैं, नाइट रुकना चाहते हैं, उसके लिए भी यहाँ पे सुविधाएँ हैं। 10 से माफ़ कीजिएगा, यहाँ सुविधाएँ हैं, सो जो है आप रुक सकते हैं। प्राइस और होटल जो है अलग अलग प्राइस सेगमेंट में अवेलेबल हैं। हर तरह की होटल अवेलेबल है यहाँ पे। हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, दो हज़ार, ढाई हज़ार और तीन हज़ार अलग अलग प्राइस रेट में अवेलेबल है। जिस तरह की आप होटल लेते हैं उस तरह की यहाँ पे अवेलेबिलिटी आपको देखने को मिलती है, उस तरह के प्राइस आपको देखने को मिलती है। व्यू के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप व्यू साइड, जैसे इस तरह का व्यू आप देख रहे हैं, अगर इस तरह के व्यू के साइड का आप रूम लेते हैं तो थोड़ा सा चार्जेस उसके एक्स्ट्रा हो सकता है, ऐसा मुझे लगता है। मैंने ऑब्जर्व भी किया है, मैंने बात भी करी है। सो ये खूबसूरत सा व्यू आप देख रहे हैं। सच में एक तरफ जो है दुनिया चिलचिलाती गर्मी का सामना कर रही है और एक तरफ हिमाचल में खूबसूरत वादियों का नज़ारा देखने को मिल रहा है। बड़ा ही खूबसूरत नज़ारा है। वैसे अगर आप प्लान कर रहे हैं हिमाचल घूमने का तो ज़रूर प्लान कीजिए, कैसे आना है, कहाँ रहना है, कितने खर्चे होंगे वगैरह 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 मैं इस वीडियो में आपको बता दूं। वैसे कई वीडियो में मैंने बताई है, इस वीडियो में भी आपको बताता हूं कैसे आप कम पैसे में, कम खर्चे में आप इस हिमाचल टूर को कंप्लीट कर सकते हैं। सो अब मैं स्टार्ट करता हूँ। वैसे स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, हर वीडियो में करता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को कर लीजिए अलाउ, ताकि इस तरह की जब भी कोई नई प्लेस की वीडियो रिकॉर्ड करूँ, किसी नए प्लेस की वीडियोस को अपलोड करूँ, सबसे पहले नोटिफिकेशंस आपको मिले, इसलिए कहता हूँ कि आप जो है चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। सो आप देख रहे हैं खूबसूरत सा व्यू है यहाँ का। यहाँ आना चाहते हैं तो आइए, आप अपने शहर से जो है चंडीगढ़ की ट्रेन बुक कीजिए। चंडीगढ़ से आप जो है धर्मशाला के लिए बस ले लीजिए, जिससे दो सौ तीन सौ रुपये के आसपास चार्जेस लगेंगे। Then धर्मशाला से आपको बीस से पच्चीस रुपये में आपको इस नड्डी व्यू पॉइंट तक ले जाया जाएगा टैक्सी के थ्रू। सो आप यहाँ आकर देख सकते हैं। वैसे स्टे करने के लिए मुझे खास नहीं लगा यहाँ पे कि स्टे करके यहाँ रुक के देखना चाहिए, मुझे लग रहा है एक घंटे की यात्रा में ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। सो अगर आप इस तरह से देख कर निकलना चाहते हैं तो काफ़ी बढ़िया प्लेस है, काफ़ी सुंदर प्लेस है। सो आइए ज़रूर एक बार हिमाचल में, क्योंकि धरती का दूसरा स्वर्ग कहा जाता है इस himanchal pradesh को। काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी सुंदर नज़ारा देख सकते हैं इस पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसे नड्डी व्यू पॉइंट कहा जाता है। एक बार फिर से देखिए, खूबसूरत नज़ारा, धरती का दूसरा स्वर्ग यही है himanchal pradesh, और इसे धरती का स्वर्ग कहा ही जाता है। धरती का नहीं, इवन ये धरती भगवानों की, देवों की धरती कही जाती है himanchal pradesh. सो काफ़ी बेहतरीन व्यू था, काफ़ी सुंदर व्यू था। मौका मिलते ही आप निकल पड़िए इस प्लेस के लिए। वैसे कई दिन रहने वाला हूँ, अलग अलग जगह की अलग अलग प्लेसेस की वीडियोस आपके साथ साझा करूँगा। सो काफ़ी मज़ा आया। और यहाँ ठंड की बात करूँ तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं है, सेवन एट डिग्री सेल्सियस है। फिर भी वैसे मुझे थोड़े ठंड सहने की आदत है, सो इसलिए मुझे लग रहा है ठीक है, चल रहा है। एक नॉर्मल सी हुडी आप ले सकते हैं। और अगर आप विंटर्स आते हैं तो मुझे लग रहा है उस सीज़न में आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होगा गर्म कपड़े रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंड इस सीज़न में है। अगर दूसरे शहरों में जहाँ पे 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर है और ऐसे में यहाँ पे टेम्परेचर मात्र 8 डिग्री सेल्सियस है, तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर आप सर्दियों के सीज़न में आएंगे तो कितना जो है इसका टेम्परेचर हो सकता है। काफ़ी बेहतरीन है। और भी प्लेस की वीडियोस को रिकॉर्ड करना है, आप आते जाते जब जा रहे हो या फिर आ रहे हो इस प्लेस से या इस प्लेस से किसी दूसरे प्लेस के लिए निकल रहे हो तो एक बार यहाँ विजिट कर लीजिए, देख लीजिए, काफ़ी खूबसूरत व्यू दिखता है इस नदी व्यू पॉइंट का। सो I hope आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा ज़रूर, क्योंकि काफ़ी वक्त हो चुका है। बस आज की वीडियो में इतना ही, अब लेता हूँ आपसे विदा। अगली फिर किसी वीडियो में होगी आपसे मुलाकात। तब तक आप अपना अपने लोगों का रखें ख्याल, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Good bye and bye bye दोस्तों।